हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के Periodic Assessment 4 को सॉल्व करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पर आपको ब्लैंक्स फिल करने हैं। A squirrel has a long, squirrel की जो है लॉन्ग क्या होती है, टेल या फिर टेल। तो यहाँ पर टेल टी ए एल ई कहते हैं कहानी को, टी ए आई एल यानी कि पूंछ। तो यहाँ लिखेंगे T A I L. Next is do you a secret. तो यहाँ पर लिखा है एन ओ नो, जिसका मीनिंग होता है नहीं। के एन ओ डब्ल्यू यानी कि जानना, तो यहाँ लिखेंगे K N O W. Do you know a secret, क्या तुम एक रहस्य जानते हो। Next is apple a day keeps the doctor away. दिन में एक एप्पल यानी कि रोजाना एक एप्पल खाने से डॉक्टर दूर रहता है, यानी कि डॉक्टर की जरूरत नहीं होगी। तो यहाँ पर लिखेंगे हम N. Next is a learned visit the court of Akbar. तो कौन पढ़ा लिखा आया था अकबर के दरबार में, किंग या फिर पंडित? तो पंडित आया था, तो यहाँ लिखेंगे pandit. Next is write T for true and F for false. यहाँ पर सही के लिए ट्रू के लिए टी लिखना है और फॉल्स के लिए एफ लिखना है। Hiawatha was the name of a dog. Hiawatha जो है एक डॉग का नाम था, तो गलत है। क्यों? क्योंकि हिवाथा एक बॉय था। Next is Helen Keller was taught by mister Sullivan. Helen Keller को शिक्षित किया गया था किसके द्वारा? मिस्टर सुलिवान के, तो ये भी गलत है बिकॉज मिस सुलिवान के द्वारा उन्हें पढ़ाया गया था। Next is plants are not important for us. हमारे लिए पौधों की कोई आवश्यकता नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं है, तो ये भी गलत है because plants are very important for us. Next is Birbal was a wise man. Birbal एक बुद्धिमान आदमी था, तो बिल्कुल सही है, तो यहाँ टी लिखेंगे। Name any flower of your choice. आप अपनी चॉइस से किसी भी एक फ्लावर का नाम लिखेंगे and write two sentences about it. और इसके बारे में आपको दो वाक्य लिखने हैं। जैसे कि मुझे पसंद है रोज़ का फ्लावर, तो जैसे कि आई लव रोज़ फ्लावर, मुझे रोज़ फ्लावर बहुत अच्छा लगता है। It is red in colour, ये लाल रंग का होता है। Now question is in the sentences below capital letters, commas, full stops and question marks are missing. यहाँ पर सेंटेंसेस में बहुत सारी चीज़ें मिस हैं, जैसे कि कैपिटल लेटर्स का यूज, कोमा, फुल स्टॉप और question marks. Put these in the correct places, सही प्लेस पर आपको इन्हें लगाना है। जैसे कि on Monday I will go to school, तो यहाँ पर आई जो है आपको कैपिटल वर्ड बनाना है, कैपिटल लेटर में बनाना है। I will go to school on Monday और बाद में लिखना है आपको फुल स्टॉप लगाना है। नेक्स्ट है Sita where are you going, तो यहाँ पर लिखना है where are you going Sita, तो यहाँ पर गोइंग के बाद आपको कॉमा लगाना है, where are you going Sita और उसके बाद क्वेश्चन मार्क। अब यहाँ पर क्वेश्चन है read the following passage and answer the question. यहाँ पर पैसेज को पढ़ना है और क्वेश्चन के आंसर देने हैं। Then the little Hiawatha तब जो छोटा हिवाथा लड़का था, learn of every bird its language, ये जो है जो बर्ड थी, सारी चिड़ियाएं थी, पक्षी थे, उनकी भाषाओं को जान गया। लर्न देयर नेम्स, उनके नाम सीख लिए उसने, एंड ऑल देयर सीक्रेट्स, और उसने उनके सभी रहस्यों के बारे में पता लगा लिया। How they build their nest in the summer, और उसने ये भी जान लिया कि वो गर्मियों के मौसम में कैसे अपना नेस्ट यानी कि घोंसला बनाते हैं। Now question is what is the name given to the houses that birds live in, जिसमें पक्षी रहते हैं उस घर का क्या नाम होता है? तो क्या कहते हैं उसे? नेस्ट यानी कि घोंसला कहते हैं। Birds build their houses in the summer season, पक्षी अपना घोंसला गर्मी के मौसम में बनाते हैं। Write the name of any one season that you know about, आपको किसी भी एक ऐसे मौसम का नाम लिखना है जिसके बारे में आप जानते हैं, जैसे कि winter season. Now short answers, early in the morning और द इवनिंग आवर, सुबह को जल्दी और इवनिंग आवर में, शाम के समय में। The underlined words in the above sentence end in I N G, ऊपर ये जो सेंटेंस है इनमें जो अंडरलाइंड वर्ड है यानी कि मॉर्निंग और इवनिंग है वो आई एन जी पर फिनिश होते हैं, खत्म होते हैं। Write two such words that end in I N G, तो आपको ऐसे दो वर्ड लिखने हैं जो कि एंड होता है जिनका आई एन जी वर्ड से। तो यहाँ पर लिख सकते हैं वॉकिंग, टॉकिंग, तो इसमें आई एन जी लेटर्स हैं। Now question is read the following sentences and answer the questions. यहाँ पर दिए गए सेंटेंसेस को पढ़ना है और क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। A learned pandit once visited the court of Akbar. एक बार बहुत विद्वान पंडित अकबर के दरबार में आया। He told the king, उसने राजा से कहा, एंड हिज कॉर्टियर्स, और उसके दरबारियों से, that he had mastered many different languages, कि उसे जो है बहुत सारी भाषाओं में मास्टरी हासिल है यानी कि विद्वता हासिल है। The pandit could speak many languages fluently, कि जो पंडित है वो प्रवाह के साथ बहुत सारी भाषाओं को बोल सकता है। He challenged everybody at the court to name his mother tongue. उसने दरबार में सभी को उसकी मातृभाषा बताने के लिए चैलेंज किया। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, the pandit visited a court in above passage. ऊपर के इस पैसेज में एक पंडित जो है राजा के दरबार में आया। A court is headed by a king, जो कोर्ट यानी कि दरबार था वो रा-, राजा के द्वारा चलाया जाता है। Find the name of the king from the above passage. अब यहाँ पर राजा का क्या नाम है उसका नाम लिखना है। तो कौन था राजा कोर्ट में? अकबर था। अब नेक्स्ट है, the pandit challenged everybody to name his mother tongue. पंडित ने सभी को उसकी मदर टंग बताने के लिए चैलेंज किया। What do you think is the meaning of mother tongue? आपको क्या लगता है यानी कि आपके अकॉर्डिंग मदर टंग किसे कहते हैं, इसका क्या मतलब होता है? तो मदर टंग किसे कहते हैं? द फर्स्ट लैंग्वेज, पहली भाषा, that you learn to speak as a child, जो कि आप एक बच्चे के रूप में बोलना सीखते हैं, तो उसे कहते हैं हम अपनी मदर टंग। तो आप इसे इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Assessment शीट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.